नमस्कार। StorywithNeety में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपको सुनाने वाली हूँ देवकीनंदन खत्री जी का लिखा उपन्यास, कटोरा भर खून। तो आइए सुनते हैं इसका भाग पहला, मेरे साथ यानी आपकी अपनी नीति के साथ। लोग कहते हैं कि नेकी का बदला नेक और बदी का बदला बद से मिलता है, मगर नहीं। देखो, आज मैं किसी नेक और पतिव्रता स्त्री के साथ बदी करना चाहता हूँ। अगर मैं अपना काम पूरा कर सका तो कल ही राजा का दीवान हो जाऊँगा। फिर कौन कह सकेगा कि बदी करने वाला सुख नहीं भोग सकता या अच्छे आदमियों को दुख नहीं मिलता। बस मुझे अपना कलेजा मजबूत करके रखना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि उसकी खूबसूरती और मीठी मीठी बातें मेरी हिम्मत देखो कोई आता है। रात आधी से ज्यादा जा चुकी है। एक तो अंधेरी रात, दूसरे चारों तरफ से घिर आने वाली काली काली घटा ने मानो पृथ्वी पर ये स्याह रंग की चादर बिछा दी है। चारों तरफ सन्नाटा छाया हुआ है। तेज हवा के झपेटों से कांपते हुए पत्तों की खड़खड़ाहट के सिवाय और किसी तरह की आवाज कानों में नहीं पड़ती। एक बाग के अंदर अंगूर की टट्टियों में अपने को छिपाए हुए एक आदमी ऊपर लिखी बातें धीरे धीरे बुदबुदा रहा है। इस आदमी का रंग रूप कैसा है, इसका कहना इस समय बहुत ही कठिन है, क्योंकि एक तो उसे अंधेरी रात ने अच्छी तरह छिपा रखा है, दूसरे उससे अपने को काले कपड़ों से ढक लिया है, तीसरे अंगूर की घनी पत्तियों ने उसके साथ उसके ऐबों पर भी इस समय पर्दा डाल रखा है। जो भी हो, आगे चलकर तो इसकी अवस्था किसी तरह छिपी नहीं रहेगी। मगर इस समय तो ये बाग के बीचों बीच वाले एक सब्ज बंगले की तरफ देख देख कर दांत पीस रहा है। ये मुख्तसर सा बंगला सुंदर लताओं से ढका हुआ है और इसके बीचों बीच में जलने वाले एक क्षमादान की रोशनी साफ दिखला रही है कि यहाँ एक मर्द और एक औरत आपस में कुछ बातें और इशारे कर रहे हैं। ये बंगला बहुत छोटा था, दस बारह आदमियों से ज्यादा इसमें नहीं बैठ सकते थे। इसकी बनावट अठ पहली थी। बैठने के लिए कुर्सी नुमा आठ चबूतरे बने हुए थे। ऊपर बांस की छावनी जिस पर घनी लता चढ़ी हुई थी। बंगले के बीचों बीच एक मोड़े पर मोमी शमादान जल रहा था। एक तरफ चबूतरे पर ऊदी चिनियापोत की बनारसी साड़ी पहने एक हसीन औरत बैठी हुई थी, जिसकी अवस्था अठारह वर्ष से ज्यादा नहीं होगी। उसकी खूबसूरती और नजाकत की जहां तक तारीफ की जाए थोड़ी है।
मगर इस समय उसकी बड़ी बड़ी रसीली आँखों से गिरे हुए मोती सरीखी आँसू की बूंदें उसके गुलाबी गालों को तर कर रही थी। उसकी दोनों नाजुक कलाइयों में स्याह चूड़ियाँ, छंद और जड़ाऊ कड़े पड़े हुए थे। बाएँ हाथ से कमरबंद और दाहिने हाथ से उस हसीन नौजवान की कलाई पकड़े सिसक सिसक कर रो रही है, जो उसके सामने खड़ा हसरत भरी निगाहों से उसके चेहरे की तरफ़ देख रहा था और जिसके अंदाज से मालूम होता था कि वह कहीं जाना चाहता है, मगर लाचार है। किसी तरह उन नाजुक हाथों से अपना पल्ला छुड़ाकर भाग नहीं सकता। उस नौजवान की अवस्था 25 वर्ष से ज़्यादा की नहीं होगी। खूबसूरती के अतिरिक्त उसके चेहरे से बहादुरी और दिलावरी भी ज़ाहिर हो रही थी। उसके मज़बूत और गठीले बदन पर चुस्त बेशकीमती पोशाक बहुत ही भली मालूम होती थी। औरत, नहीं मैं नहीं जाने दूँगी। मर्द, प्यारी देखो तो मुझे मत रोको, नहीं तो लोग ताना मारेंगे और कहेंगे वीर सिंह डर गया और एक जालिम डाकू की गिरफ्तारी के लिए जाने से जी चुरा गया। महाराज की आँखों से भी मैं गिर जाऊँगा और मेरी नेकनामी में धब्बा लग जाएगा। औरत, वह तो ठीक है, मगर क्या लोग ये नहीं कहेंगे कि तारा ने अपने पति को जानबूझकर मौत के हवाले कर दिया? वीर सिंह, अफसोस, तुम वीर पत्नी होकर ऐसा कहते हो। तारा, नहीं नहीं, मैं ये नहीं चाहती कि आपके वीरत्व में कोई धब्बा लगे, बल्कि आपकी बहादुरी की तारीफ़ लोगों के मुँह से सुनकर मैं प्रसन्न होना चाहती हूँ। मगर अफसोस, आप उन बातों को फिर भी भूले जाते हैं, जिनका ज़िक्र मैं कई दफे कर चुकी हूँ, और आप जिनके सबब से मैं डरती हूँ, और मैं चाहती हूँ कि आप अपने साथ मुझे भी ले चलकर इस अन्यायी राजा के हाथ से मेरा धर्म बचाएँ। इसमें कोई शक नहीं कि उस दुष्ट की नीयत खराब हो रही है, और यह भी सबब है कि वह आपको एक ऐसे डाकू के मुकाबले में भेज रहा है जो कभी सामने होकर नहीं लड़ता, बल्कि छिपकर लोगों की जान ले करता है। बीर सिंह अच्छा जहाँ तक मैं समझता हूँ, जब तक तुम्हारे पिता सुजन सिंह मौजूद हैं, तुम पर किसी तरह का जुल्म नहीं हो सकता। तारा, आपका कहना ठीक है और मुझे अपने पिता पर बहुत कुछ भरोसा है, मगर जब उस कटोरा भर खून की तरफ़ ध्यान देती हूँ जिसे मैंने अपने पिता के हाथ में देखा था, तब उनकी तरफ़ से भी नाउम्मीद हो जाती हूँ और सिवाय इसके कोई दूसरी बात नहीं समझती कि जहाँ आप रहें मैं आपके साथ रहूँ और जो कुछ आप पर बीते उसमें आधे की हिस्सेदार बनूं। बीर सिंह, तुम्हारी बातें मेरे दिल में खुपी जाती हैं और मैं भी यही चाहता हूँ कि यदि महाराज की आज्ञा ना भी हो तो भी तुम्हें अपने साथ लेता चलूँ, मगर उन लोगों के तानों से शर्माता और डरता हूँ जो सिर हिलाकर कहेंगे कि लो साहब, बीर सिंह जोरू को साथ लेकर लड़ने गए हैं।
तारा, ठीक है, इन्हीं बातों को सोचकर आप मुझ पर ध्यान नहीं देते और मुझे मेरे उस पाप के हवाले किए जाते हैं, जिसके हाथ में उस दिन खून से भरा हुआ चांदी का कटोरा। हाय हाय, जब वह बात याद आती है, कलेजा काँप उठता है। बेचारी कैसी खूबसूरत, उफ, बीर, उफ, बड़ा ही गजब है। वह खून तो कभी भूलने वाला नहीं, मगर अब वो भी तो क्या हो। तुम्हारे पिता लाचार थे, किसी तरह इनकार नहीं कर सकते थे। हाँ खूब याद आया। अच्छा सुनो, एक तरकीब सूझी है। ये कहकर वीर सिंह तारा के पास बैठ गए और धीरे धीरे बातें करने लगे। उधर अंगूर की तरफ़ में छिपा हुआ आदमी, जिसके बारे में हम इस बयान के शुरू में लिखाए हैं, इन्हीं दोनों की तरफ़ एकटक देख रहा था। एकाएक पत्तों की खड़खड़ाहट और पैर की आहट ने उसे चौंका दिया। वह होशियार हो गया और पीछे फिर कर देखने लगा। एक आदमी को अपने पास आते देख धीरे से बोला, कौन है? सुजन सिंह? इसके जवाब में हाँ की आवाज़ आई और सुजन सिंह उस आदमी के पास जाकर धीरे से बोला, भाई रामदास, अगर तुम मुझे यहाँ से चले जाने की आज्ञा देते तो मैं जन्म भर तुम्हारा एहसान मानता। रामदास, कभी नहीं कभी नहीं। सुजन तो क्या मुझे अपने हाथ से अपनी लड़की तारा का खून करना पड़ेगा? रामदास, बेशक अगर वह मंजूर नहीं करेगी तो। सुजन, नहीं नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? अभी से मेरा हाथ काँप रहा है और कटार गिरी पड़ती है। रामदास, झक मार के तुम्हें ऐसा ही करना होगा। सुजन, मेरे हाथों की ताकत तो अभी से जा चुकी है, मैं कुछ नहीं कर सकूँगा। रामदास तो क्या वह KATORA BHAR KHOON वाली बात मुझे याद दिलानी पड़ेगी? सुजन, उफ, गजब है। बस बस बस, माफ़ करो। अब फिर उसका नाम ना लो। मैं करूँगा और बेशक वही करूँगा जो तुम कहोगे। अगर मंजूर ना करे तो अपने हाथ से अपनी लड़की तारा को मारने के लिए मैं तैयार हूँ, मगर अब उस बात का नाम न लो। हाय लाचारी इसे कहते हैं। रामदास अच्छा अब हम लोगों को यहाँ से निकलकर फाटक की तरफ़ चलना चाहिए। सुजन सिंह, जो हुक्म। रामदास, मगर नहीं, क्या जाने ये लोग उधर ना आए। हाँ देखो वो दोनों उठे, मैं बीर सिंह के पीछे जाऊँगा, तारा तुम्हारे हवाले की जाती है। इधर बंगले में बैठे हुए बीर सिंह और तारा की बातचीत समाप्त हुई। इस जगह हम ये नहीं कहा चाहते कि उन दोनों में चुपके चुपके क्या बातें हुई, मगर इतना ज़रूर कहेंगे कि तारा प्रसन्न मालूम होती है। शायद बीर सिंह ने कोई बात उसके मतलब की कही हो या जो कुछ तारा चाहती थी उसे उन्होंने मंजूर किया हो।
बीर सिंह और तारा वहाँ से उठे और एक तरफ़ जाने के लिए तैयार हुए। बीर सिंह तो अब मैं तुम्हारी लौंडियों को बुलाता हूँ और तुम्हें उनके हवाले करता हूँ। तारा, नहीं, मैं आपको फाटक तक पहुंचाकर लौटूँगी, तब उन लोगों से मिलूँगी। बीर सिंह, जैसे तुम्हारी मर्ज़ी। हाथ में हाथ दिए दोनों वहाँ से रवाना हुए और बाग के पूरब की तरफ़ जिधर फाटक था चले पड़े। जब फाटक पर पहुँचे तो बीर सिंह ने तारा से कहा, बस, अब तुम लौट जाओ। तारा, अब आप कितनी देर में आएँगे? बीर सिंह, मैं नहीं कह सकता, मगर पहर भर के अंदर आने की आशा कर सकता हूँ। तारा अच्छा जाइए, मगर महाराज से ना मिलिएगा। बीर सिंह, नहीं, कभी नहीं। बीर सिंह आगे की तरफ़ रवाना हुआ और तारा भी वहाँ से लौटी, मगर कुछ दूर उसी बंगले की तरफ़ आकर मुड़ी और दक्षिण तरफ़ घूमी। जिधर एक संगीन सजी हुई बारादरी थी और वहाँ आपस में कुछ बातें करते हुए कई नौजवान औरतें भी थी, जो शायद तारा की लौंडिया होंगी। धीरे धीरे चलती हुई तारा अंगूर की उस झाड़ी के पास पहुँची। उसी समय उस झाड़ी में से एक आदमी निकला, जिसने लपक कर तारा को मजबूती से पकड़ लिया और उसे ज़मीन पर पटक छाती पर सवार हो बोला, बस तारा, तेरे इस समय रोने या चिल्लाने की कोई ज़रूरत नहीं है और न इससे कुछ फ़ायदा है। बिना तेरी जान लिए अब मैं किसी तरह नहीं रह सकता। तारा, क्या मैं अपने पिता सुजान सिंह को देख रही हूँ और सुन रही हूँ? सुजान हाँ मैं ही कमबख्त तेरा बाप हूँ। तारा, पिता क्या तुम स्वयं मुझे मारने को तैयार हो? सुजन, नहीं, मैं स्वयं नहीं। तुझे मारकर कोई लाभ नहीं उठा सकता, मगर क्या करूँ, लाचार हूँ। तारा, हाय, क्या कोई दुनिया में ऐसा है जो अपने हाथ से अपनी प्यारी लड़की को मारे? सुजन, एक अभागा तो मैं ही हूँ तारा, लेकिन अब तो कुछ मत बोल। तेरी प्यारी बातें सुनकर मेरा कलेजा कांपता है, रुलाई गला दबाती है, हाथ से कटार छूटा जाता है। बेटी तारा, बस तू चुप रह, मैं लाचार हूँ। तारा, क्या किसी तरह मेरी जान नहीं बच सकती? सुजन हाँ बच सकती है अगर तू हरी वाली बात को मंजूर कर ले। तारा, उफ, ऐसी बुरी बात का मान लेना तो बहुत मुश्किल है। खैर, अगर मैं वह भी मंजूर कर लूँ तो? सुजन तो तू बच सकती है, मगर मैं नहीं चाहता कि तू उस बात को मंजूर करे। तारा, बेशक मैं कभी नहीं मंजूर कर सकती। ये तो केवल इतना जानने के लिए बोल बैठे कि देखो तुम्हारी क्या राय है। सुजन, नहीं, मैं उसे किसी तरह मंजूर नहीं कर सकता, बल्कि तेरा मरना मुनासिब समझता हूँ। लेकिन हाय अफसोस, आज मैं कैसा अनर्थ कर रहा हूँ। तारा, पिता बेशक मेरी ज़िंदगी तुम्हारे हाथ में है। क्या और नहीं तो केवल एक दफे किसी के चरणों का दर्शन कर लेने के लिए तुम मुझे छोड़ सकते हो।
सुचन, ये भी तेरी भूल है, जिससे तू मिलना चाहती है, वह भी घंटे भर के अंदर ही इस दुनिया से कूच कर जाएगा। अब शायद दूसरी दुनिया में ही तेरी और उसकी मुलाकात हो। तारा, हाय, अगर ऐसा है तो मैं पति के पहले ही मरने के लिए तैयार हूँ। बस अब देर मत करो। पिता तुम रोते क्यों हो? अपने को संभालो और मेरे मारने में अब देर मत करो। सुचन हाँ हाँ ऐसा ही होगा। ले, अब संभल जा।